किए। नीतीश राणा जो इस सीजन अपना पहला मैच खेल रहे थे, फिंगर इंजरी से परेशान थे, उन्होंने तैंतीस रनों का बहुमूल्य योगदान दिया। रसल के बल्ले से चौबीस रन निकले और रमनदीप सिंह एंड में 212 के स्ट्राइक रेट से 17 रनों की नाबाद पारी खेली। अगर मुंबई की गेंदबाजी की बात करें, एक बार फिर से काफी खराब गेंदबाजी नजर आई। hardik pandya ने तीन ओवर में बत्तीस रन दिए। बाकी और किसी गेंदबाज की मैं बात ही क्या करूं।
बिल्कुल, देखिए बाकी किसी गेंदबाज की बात ही क्या करें, बट एक चीज अच्छी हुई है कि बुमराह लगातार कंसिस्टेंटली मुंबई के लिए परफॉर्म कर रहे हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आ रहा है, मुंबई का सफर तो ऑलमोस्ट खत्म हो ही चुका है। फ्रेंचाइजी से अगर हट के बात करें तो वर्ल्ड कप के लिहाज से बुमराह जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं।
वर्ल्ड कप
एटलीस्ट एक खिलाड़ी हमारे पास ऐसा है जिसको हम ठोक बजा के बोल सकते हैं कि ये हमारा कॉन्फिडेंस है वहां जाने के लिए। तो एटलीस्ट एक खिलाड़ी हम वर्ल्ड कप में ऐसा लेके जा रहे हैं जो जिसके ऊपर हम सबको फुल कॉन्फिडेंस है। तो I think Bumrah ने काफी गजब की गेंदबाजी करी है। साथ साथ अगर मुंबई के बैटर्स की बात करें, तिलक वर्मा ने आखिरी तक लड़ाई लड़ी और कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं। तिलक वर्मा 400 से ऊपर रन बना चुके हैं। आप सोचिए middle order, lower middle order में एटलीस्ट मतलब ऑलमोस्ट लोअर मिडिल ऑर्डर में आते हैं और सबसे ज्यादा रन इन्हीं के हैं।
बिल्कुल
rohit sharma का बल्ला एक बार आज फिर से चलने को उन्होंने मना कर दिया। <laughs> ऐसा लग रहा है कि अब rohit sharma मुंबई के लिए रन बनाना ही नहीं चाहते, क्योंकि लगातार खराब शॉट खेल के आउट हो रहे हैं। आज तो लेफ्ट आर्म पेसर भी नहीं था सामने, आज तो स्पिन के अगेंस्ट वो धोखा खा गए थे, बार बार स्वीप लगाने की कोशिश कर रहे थे और वो स्वीप ही उनको भारी पड़ गई।
वही चीज जैसा आपने बुमराह को लेके कहा कि एक प्लेयर हमारे पास ऐसा है जो वर्ल्ड कप में इनफॉर्म जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
वही अगर हम बाकी खिलाड़ियों की बात करें, rohit sharma के बारे में आपने जिक्र किया, लग रहा है कि वाकई में लग रहा है कि मुंबई के लिए अब वो रन बनाना ही नहीं चाहते।
हम्म नहीं चाह रहे।
कल एक वीडियो भी वायरल हो रहा था जिसमें कहा था कि ये तो मेरा लास्ट है, मतलब बहुत हद तक Mumbai Indians के लिए उनका ये आखिरी सीजन है।
हम्म हम्म
क्या पता आज आखिरी मैच खेल भी लिया हो, खैर अभी मुंबई का एक मैच और बचा हुआ है।
हम्म एक मैच और है।
लेकिन rohit sharma चौबीस गेंदे उन्नीस रन, नवासी का स्ट्राइक रेट, एक चौका एक छक्का। सूर्य कुमार यादव पिछले मैच में हंड्रेड आया था, टीम ने मैच भी जीता था, मैच विनिंग नॉक थी, लेकिन आज चौदह गेंदों में ग्यारह की अपने पूर्व टीम के खिलाफ, अपनी पुरानी टीम के खिलाफ खेल रहे थे।
हम्म
इस मैदान पे काफी क्रिकेट खेला है, लेकिन श्रद्धा एक शतक बना दो, एक अर्धशतक बना दो, फिर दो डक आ जाए, फिर एक अर्धशतक आ जाए, मतलब कंसिस्ट इनकंसिस्टेंसी है
हम्म बिल्कुल, क्या ही है, मतलब इनकंसिस्टेंसी। और देखिए वही केकेआर है जो सूर्या को कितना नीचे खिलाती थी, आप सभी को याद है, बट सूर्या ने उनको मुंह तोड़ जवाब नहीं दिया। बड़े मैच के प्लेयर नहीं, जैसे कि हम हमेशा से ही बोलते हैं सूर्या के लिए बड़े मैच के प्लेयर ये है नहीं, बस इनको छोटी छोटी लीग मैच खिला लो या बायलेटरल सीरीज खिला लो या जब बड़ा कुछ आता है तब ये उतना परफॉर्म नहीं कर पाते।
जी,
हालांकि पिछली बार भी मुंबई का सफर ऑलमोस्ट खत्म हो ही चुका था जब इनका शतक आया। आज तो इन्होंने बिल्कुल विकेट अपना फेंक के चले गए। उसके बाद तिलक वर्मा और नेहल वधेरा, इनकी थोड़ी सी अच्छी सी साझेदारी हुई, बट वो भी कंप्लीट नहीं हो पाई।
वो भी कंप्लीट नहीं हो पाई।
हम्म
हालांकि hardik pandya की कप्तानी की हम बात कर ही रहे हैं, काफी खराब कप्तानी कर रहे हैं।
हम्म
बॉलिंग में तीन ओवर में बत्तीस रन खर्च किए।
हम्म
शुरुआत के दो ओवर में हार्दिक ने इक्कीस रन खर्च कर दिए थे। बल्लेबाजी में आज नंबर पांच पे बैटिंग करने आए, चार गेंदे दो रन बनाकर आउट हो गए। स्ट्राइक रेट पचास का है। वर्ल्ड कप में आपको कप्तानी करनी है, टीम इंडिया के आप तुरुप के इक्के हैं।
हम्म
hardik pandya को क्या सांप सूंघ गया है?
बिल्कुल, देखिए hardik pandya को सांप सूंघ गया। देखिए इतना भी नहीं होता, ठीक है आपको ट्रोल करा जा रहा है, लेकिन इतना भी नहीं कि आप अपना गेम प्लान भूल जाओ। आप मैदान में आ रहे हो क्लूलेस, आज उनको पता ही नहीं था कि इंपैक्ट प्लेयर अंदर आ चुका है या नहीं, तो क्लूलेस नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल
उन्होंने लग रहा है कि अपने हथियार टांग दिए, नीचे डाल दिए, अब वो कॉन्फिडेंस दिख ही नहीं रहा।
फेस पे जो कॉन्फिडेंस दो साल से था, जो जब गुजरात के कप्तान थे, वो कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं मैदान में बहुत ज्यादा मिसिंग है। अब पहले हम बोल रहे थे कि गेंदबाजी एटलीस्ट उनकी ठीक ठाक हो गई है पिछले दो तीन मैचेस से, बट आज उन्होंने बता दिया कि नहीं भैया, मैं मेरा गेंदबाजी में भी डब्बा गोल है, बल्लेबाजी में भी डब्बा गोल है, और कप्तानी की तो खैर बात ही नहीं करते।
हम्म। मुझे टेंशन हो रही है वर्ल्ड कप की, मुझे सीरियसली टेंशन हो रही है।
वर्ल्ड कप की।
rohit sharma की फॉर्म नहीं है, अकेले बुमराह, विराट कोहली, दो तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जो अच्छा कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
हमारे left arm pacer Arshdeep wicket ले रहे हैं, लेकिन पिटाई उनकी भी बहुत हो रही है। यूजी चहल अच्छा कर रहे हैं, कुलदीप अच्छा कर रहे हैं, लेकिन बल्लेबाजी में तो कोई चल ही नहीं रहा है। जायसवाल को टीम में चुना है, लेकिन एक हंड्रेड आया, उसके अलावा जायसवाल ने भी आईपीएल 2024 में कोई बड़े झंडे नहीं गाड़े, बड़े तीर कमान नहीं छोड़े, यानी कि पूरी टीम हमारी आउट ऑफ फॉर्म है। उम्मीद है भगवान भरोसे टीम वर्ल्ड कप में जाएगी, उम्मीद कर सकते हैं कि ये टीम अच्छा करे और खिताब जीत के आए।
बिल्कुल खिताब जीत के आए, क्योंकि बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंस नहीं दे रही है, चाहे रोहित है चाहे सूर्या है। सूर्या वही बड़े मैच के प्लेयर नहीं, आज फिर अपना विकेट फेंक के चले गए। तिलक वर्मा तो खैर है नहीं, बट सूर्या हो गए, रोहित हो गए, जिस तरीके से ये परफॉर्म कर रहे हैं, इन पे बहुत ज्यादा बल्लेबाजी टिकी हुई है। मुझे लग रहा है कि हमेशा की तरह विराट आएंगे और आखिरी तक विराट ही रहेंगे और हम लोग मैच हार जाएंगे। वर्ल्ड कप में भी ऐसा ही कुछ होने वाला है कि हमेशा विराट मैच को डीप लेके जाएंगे और अकेले ही रहेंगे, मतलब लोन वॉरियर की तरह वो मैच खत्म नहीं कर पाए।
और और फिर भी फिर भी हम लोग, हम जैसे आलोचक कहेंगे, हम जैसे समर्थक कहेंगे कि विराट कोहली को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम में क्यों चुन लिया, विराट तो टीम में फिट ही नहीं बैठते।
बिल्कुल टीम में।
इकलौता खिलाड़ी जो लगातार हर वर्ल्ड कप, वर्ल्ड कप दर वर्ल्ड कप आपके लिए अच्छा परफॉर्मेंस करता है, लीडिंग रन स्कोरर होता है, उसके बारे में हम ऐसी बात करते हैं कि आपका स्ट्राइक रेट खराब है, आप स्पिनर्स के खिलाफ अच्छा नहीं खेल पाते। खैर इस मैच पे वापस लौटते हैं। केकेआर मुंबई के बीच मैच खेला गया, थोड़ा लेट मैच शुरू हुआ, काफी लेट मैच शुरू हुआ। केकेआर ने 16 ओवर के मैच में मुंबई को 18 रन से हरा दिया है। Mumbai Indians की तेरहवें मैच में नौवीं हार है। साथ ही केकेआर की अगर बात करें तो बारहवें मैच में उनकी ये नौवीं जीत थी। केकेआर पहली टीम बन गई है आईपीएल 2024 की जिसने प्लेऑफ का टिकट कटाया है। प्लेऑफ में ये टीम पहुंच चुकी है, टेबल टॉपर ये टीम है। राजस्थान नंबर दो पे है, फिर एसआरएच, फिर सीएसके, लेकिन केकेआर सिक्योर कर चुकी है, अपनी बर्थ कंफर्म कर चुकी है प्लेऑफ के लिए। 2022-2023 में ये टीम सातवें नंबर पे थी।
हम्म जैसे
shreyas iyer पिछला सीजन खेले नहीं थे, नीतीश राणा ने कप्तानी की थी। 2022 में जब अय्यर कप्तान थे तब टीम का परफॉर्मेंस काफी खराब रहा, सातवें नंबर पे थी। लेकिन इस बार गौतम गंभीर का जब से टीम में वापसी हुई, गंभीर की एज ए मेंटोर और shreyas iyer की वापसी हुई, इस टीम में अलग ही कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है। ये टीम अब एकजुट होकर खेल रही है। जिस तरीके से मिचेल स्टार्क का परफॉर्मेंस पिछले कुछ मैचेस में रहा, Harshit Rana, Varun Chakravarthy, Sunil Narine as a allrounder, मतलब टीम वाकई में अच्छा कर रही है। श्रद्धा,
वाकई में बहुत अच्छा करी। और आपने एक चीज और नोटिस करी होगी, आज ना सुनील नारायण चले ना ही फिल सॉल्ट चले, ये दोनों जिसके ऊपर पूरा का पूरा केकेआर टिका हुआ है, लेकिन बावजूद इसके नीचे से जो बल्लेबाज थे उन्होंने रन बनाए, चाहे वो आंद्रे रसल हो। आज हमें रिंकू की बड़ी हिट्स देखने को मिली। रिंकू को जब जब मौके मिले हैं उन्होंने तब तब उन मौकों को भुनाया है। इस सीजन ज्यादा उनको मौके नहीं मिले, बट आज जो बड़ी हिट्स रिंकू ने लगाई या आंद्रे रसल ने लगाई या नीतीश राणा ने लगाई, थोड़ा सा वेंकटेश अय्यर ने भी योगदान दिया, बट एक चीज वही अच्छी आज की इनके ओपनर्स नहीं चले, बावजूद इसके ये मुकाबला जीत गए।
ये मुकाबला जीत गया। रिंकू की बात करें तो रिंकू ने आज 12 गेंदों में 20 रन बनाए, दो छक्के, 166.67 का उनका जो था स्ट्राइक रेट था। बड़ी कमाल की बल्लेबाजी की। वर्ल्ड कप की ट्रेवलिंग रिजर्व में उनको चुना गया है। मेन पंद्रह में उनका नाम नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि शायद ये टीम अगर ऐसी अच्छा परफॉर्मेंस करती रही नॉकआउट में भी, प्लेऑफ में भी, तो हो सकता है अगर रिंकू का बल्ला चला तो क्या पता हमको वर्ल्ड कप की टीम में थोड़ा बहुत, हाँ वही कुछ थोड़ा बहुत चेंज देखने को मिल जाए, क्या पता किसी को कुछ इंजरी हो जाए।
अभी तो 25 तक हेर फेर कर सकते हैं, तब तक क्या पता किसी को इंजरी हो जाए।
खैर हम नहीं चाहेंगे किसी को इंजरी हो, लेकिन टीम वाकई में रिंकू सिंह ने आज अच्छा परफॉर्मेंस किया है।
हम्म
Mumbai Indians को अब क्या हो गया है यार, मतलब Mumbai Indians के तो तोते उड़े हुए हैं। टीम पॉइंट टेबल में नौवें नंबर पर है।
हम्म हम्म
अब अपना आखिरी लीग मैच इस टीम को खेलना है। सत्रह मई को ये मैच होगा लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ। पाँच छह दिन का गैप मिला है और वानखेड़े स्टेडियम में मुंबई का ये मैच होने वाला है। अगले सीजन 2025 में मेगा ऑक्शन होगा, यानी कि कई सारे खिलाड़ियों का मुंबई की जर्सी में ये आखिरी मैच हो सकता है।
मेगा ऑक्शन है।
अब rohit sharma, समझदार इशारा काफी होता है समझदार को
हम्म सबसे पहले नाम तो मुझे rohit sharma का हम्म देखिए rohit sharma ही नहीं, इवन मुझे लग रहा है सूर्य कुमार यादव भी, क्योंकि बहुत सारी टीम्स उनको बतौर कप्तान भी लेना चाहेगी।
लेना चाहेंगे।
jasprit bumrah, एक jasprit bumrah हो गए, rohit sharma हो गए, सूर्या हो गए, ये तीन जो सीनियर खिलाड़ी हैं, हमें लग रहा है कि भाई ये Mumbai Indians की रिटेंशन लिस्ट में इन तीनों का नाम नहीं होगा। और rohit sharma का जब से वो वीडियो वायरल हुआ है तब से उस खबर पे मोहर लग गई है कि अब ये आखिरी मैच खेलेंगे लखनऊ के खिलाफ। उसके बाद बहुत सारी चीजें चेंज हो जाएगी, क्योंकि मेगा ऑक्शन में आपने, आप देखेंगे कि भाई दिल्ली भी उनको पिछले, पिछले साल लेना चाह रही थी जब मिनी ऑक्शन था, इवन बहुत सारी टीम्स उनको लेना चाह रही थी, बट सबसे पहला नाम दिल्ली का था।
हम्म
तो I think rohit sharma क्या पता आपको दिल्ली के खेमे में या फिर कहीं और केकेआर में भी आ सकता है।
दिल्ली में नजर आए, केकेआर में भी आ सकते हैं, क्योंकि अभी वसीम अकरम ने भी कहा था कि मैं चाहता हूं कि वो केकेआर से खेले, जीजी के अच्छे दोस्त हैं, shreyas iyer कप्तान होंगे और देखिए कितनी अच्छी ओपनिंग जोड़ी नजर आएगी, सुनील नरेन rohit sharma ओपन करेंगे, जीजी मेंटोर होंगे, तो कितना अच्छा लगेगा।
हम्म हम्म
और आज भी
इवन जस्टिन लैंगर ने लखनऊ के तरफ से बोला था कि मैं चाहता हूं कि हमारे खेमे में ही आए, अच्छी बात है अगर आएंगे तो कई सारी टीमें।
कई सारी टीमों के रास्ते खुले हुए हैं, हालांकि राजस्थान में भी आ सकते हैं, अगर आएंगे तो हमारे रास्ते भी खुले हुए हैं, हमारे दरवाजे भी खुले हुए हैं।
<laughs> हम्म
मैं चाहूंगा कि आरआर की टीम भी उनको अप्रोच करे।
हम्म
भाई ये बात होता है कि अगर rohit sharma ऑक्शन में आएंगे ना, कोई टीम नहीं छोड़ेगी, Mumbai Indians को छोड़ के नौ की नौ टीमें उनके ऊपर दाव लगाएंगी।
हम्म कोई टीम नहीं छोड़ेगी। हम्म हम्म और हम्म मैं तो चाहती हूँ अगर, अगर मतलब rohit sharma किसी भी टीम में गए अपार्ट फ्रॉम Mumbai Indians और अगला सीजन जीत गए रोहित की कप्तानी में वो टीम, तो मजा आएगा, फिर Mumbai Indians तो फिर मजा आएगा एक्चुअल में।
वैसे अगर, हाँ बताइए, <laughs> वो देख लीजिए तो मजा आएगा, बिल्कुल मजा आएगा। और बात करते हैं हमारे अगले सेगमेंट की। ओकिनावा की स्कूटी कलरफुल है, जिस तरीके से अच्छा माइलेज देती है, बड़ी शानदार है, कॉस्ट इफेक्टिव है। वैसे ही नजर डालते हैं आज के हमारे effective player of the match पे। Okinawa effective player of the match कौन था उसके ऊपर नजर डालते हैं। और ये आपकी स्क्रीन पर Okinawa effective player of the match Venkatesh Iyer, 21 गेंदों में 42 रन, 200 का स्ट्राइक रेट, 6 चौके 2 छक्के।
हम्म हम्म
हालांकि केकेआर की तरफ से गेंदबाजी काफी अच्छी रही, कई सारे खिलाड़ियों ने अच्छी गेंदबाजी की, दो-दो विकेट लिए, लेकिन टीम को अगर 150 प्लस का स्कोर तक पहुंचाने में किसी ने मदद की वो थे वेंकटेश अय्यर, क्योंकि 6 पे पहला विकेट गिरा, फिल सॉल्ट आउट हुए, फिर 10 के स्कोर पर टीम का दूसरा विकेट गिरता है, सुनील नरेन गोल्डन डक पे आउट हुए।
हम्म
उसके बाद ऐसी सिचुएशन में वेंकटेश अय्यर ने एक किफायती पारी खेली, अच्छी पारी खेली, 21 गेंदों में 42। क्या कहेंगे श्रद्धा?
बिल्कुल, देखिए वेंकटेश अय्यर को मुंबई बहुत ज्यादा पसंद है। इससे पिछले से पिछला मैच भी अगर आप उठा के देख लीजिए, मुंबई के खिलाफ ही जब ये खेल रहे थे तो वेंकटेश अय्यर और मनीष पांडे की काफी अच्छी साझेदारी हुई थी। तो वेंकटेश अय्यर को मुंबई लग रहा है बहुत ज्यादा रास आ रही है, चाहे वो वानखेड़े हो फिर चाहे वो ईडन गार्डन हो। रास मुझे लग रहा है ईडन गार्डन rohit sharma को नहीं आ रहा है। जो एक बार कई हम लोग पहले कहते थे ना ये रोहित गार्डन है, दोहरा शतक लगा चुके ईडन गार्डन में, चाहे वो टेस्ट की बात हो, ओडीआई की बात हो, टी ट्वेंटी में भी शतक लगा चुके हैं। तो ईडन गार्डन बहुत पसंद था rohit sharma को, बट अब पता नहीं क्या ही हो गया।
अपना आईपीएल का एकमात्र शतक यहीं पर आया था। साथ ही फर्स्ट क्लास क्रिकेट का पहला शतक भी रोहित ने इसी मैदान पे लगाया था।
बिल्कुल। हम्म, इसी मैदान पे।
फर्स्ट क्लास डेब्यू भी यहीं पे हुआ था, लेकिन खैर आज बल्ला नहीं चला।
हम्म।
24 में केवल 19 बनाकर आउट हुए। अब नजर डालते हैं हमारे अगले सेगमेंट पे, जिसे ओकिनावा की स्कूटी कई सारे कलर्स में आती है। वैसे ही आज के मैच के कई सारे ऐसे कलरफुल मोमेंट्स भी रहे जो कि चंद सेकंड में आपकी स्क्रीन पे होंगे। नजर डालेंगे ओकिनावा के कलरफुल मोमेंट्स पे। और ये देख लीजिए मार्क बाउचर, जो कि ईडन गार्डन की परंपरा है, जो भी आता है वहां पे वो बेल है वो बजाता है।
बेल, बिल्कुल।
आज मार्क बाउचर के वो नसीब में थी, उन्होंने वो बेल बजाई।
हम्म।
ऋतुपर्णा सेन गुप्ता, ये बंगाल की बहुत बड़ी फेमस एक्ट्रेस रही है। साथ ही सुहाना खान, शाहरुख खान की डॉटर, और अनन्या पांडे, बॉलीवुड की उभरती हुई अभिनेत्री, आज ये मैदान में नजर आई थी।
हम्म।
और jasprit bumrah, इनको उन्होंने जब ये विकेट लेने के बाद सेलिब्रेशन किया, मुझे शोएब अख्तर की याद आई श्रद्धा, क्योंकि जिस तरह से वो भी मतलब हाँ फ्लाई करते थे बाकी में।
हम्म। शोएब अख्तर, हम्म, फ्लाई करते हुए जाते थे आगे। हाँ बिल्कुल। देखिए jasprit bumrah एक एकमात्र टीम इंडिया का कॉन्फिडेंस है वर्ल्ड कप से पहले। अगर आप किसी पे दाव लगा सकते हैं तो इन पे लगा।